जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सर्वसमिका a प्लस बी का होल क्यूब बराबर a cube plus b cube plus three a b bracket में ए प्लस बी का सत्यापन करके दिखाएँगे कि कैसे ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर इतना होता है। इसको हम दो तरीके से आपको सत्यापित करके दिखाएँगे। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। तो a प्लस बी का होल क्यूब बराबर इतना कैसे होता है? तो देखिए यहाँ पे a प्लस बी का होल क्यूब इतना बराबर हम लिख सकते हैं a प्लस बी एक ब्रैकेट में और a प्लस बी का होल स्क्वायर दूसरे ब्रैकेट में। A प्लस बी गुणे a प्लस बी का होल स्क्वायर। देखिए यहाँ घात दो है और यहाँ घात एक है, दोनों को जोड़ देंगे घात तीन हो जाएगा, तो इसको हम तोड़ करके इस तरह लिख सकते हैं। अब हम जानते हैं कि सर्वसमिका a प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, आप पढ़ चुके होंगे। A प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है a square plus b square plus two a b. तो a प्लस बी इसको हमने वैसे उतार लिया और इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं a square plus b square plus two a b, क्योंकि a प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है a square plus b square plus two a b. अब यहाँ देखिए इसका, इस पूरे व्यंजक का गुणा इस पूरे व्यंजक में करेंगे तो कैसे गुणा होता है? व्यंजक का जो ये पहला पद है इसका गुणा पूरे व्यंजक में होता है, फिर ये जो दूसरा पद है उसका गुणा भी इस पूरे व्यंजक में होता है। तो इसको हम लिख सकते हैं ए गुणे ये पूरा व्यंजक, तो a square plus b square plus two a b. उसी तरह प्लस बी का गुणा भी इस पूरे व्यंजक में होगा, तो प्लस बी गुणे a square plus b square plus two a b. आप गुणा कर रहे हैं, ए का गुणा इस पूरे व्यंजक में करेंगे तो पहले पद में होगा, फिर ए का गुणा दूसरे पद में होगा, फिर ए का गुणा तीसरे पद में होगा। तो ए का गुणा ए स्क्वायर में करेंगे तो हो जाएगा ए क्यूब, इसका गुणा इसमें करेंगे तो प्लस ए बी स्क्वायर, इसका गुणा इस वाले पद में करेंगे तो प्लस टू ए स्क्वायर हो जाएगा, ए गुणे ए तो हो गया ए स्क्वायर और बी, तो इसका गुणा इस तीनों पदों में हो गया। अब प्लस बी का गुणा इस पूरे तीनों पदों में करेंगे तो बी का गुणा ए स्क्वायर में करेंगे तो हो जाएगा ए स्क्वायर बी प्लस बी का गुणा बी स्क्वायर से तो हो जाएगा बी क्यूब प्लस इसका गुणा इसमें होगा तो टू ए बी स्क्वायर। अब यहाँ जोड़ते और घटाते हैं, जो जुड़ घट रहे हैं उनको जोड़ेंगे घटाएँगे। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं, जो क्यूब वाले पद हैं उनको इकट्ठा कर लेंगे। देखिए ये क्यूब वाला है और ये क्यूब वाला है, हमने इसको अंडरलाइन कर दिया है, आप मत करना, हमने आपको दिखाने के लिए समझाने के लिए यहाँ अंडरलाइन कर दिया है। तो A cube plus B cube, और कहीं नहीं था ए क्यूब बी क्यूब ना, सिर्फ ए क्यूब यहाँ है और एक बी क्यूब यहाँ है। अब और देखिए A B square, A B square कहीं और है, ए बी स्क्वायर इधर देखिए है, तो एक ए बी स्क्वायर और दो ए बी स्क्वायर, तो कुल मिलाकर हो जाएँगे थ्री ए बी स्क्वायर। अब इस वाले पद को देखिए, A square B, A square B कहाँ है, यहीं पे है, तो दो और एक तीन, तो प्लस हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर बी। अब और देखिए कोई पद बचा तो नहीं है, कोई पद नहीं बचा है, सबको हमने जोड़ घटा के यहाँ पे इकट्ठा कर लिया। अब यहाँ लास्ट के जो दो पद हैं, इन दो पदों में देखिए इसको हम उतार लें, A cube plus B cube, और यहाँ हम क्या चीज कॉमन ले सकते हैं, तो प्लस थ्री कॉमन है, ए कॉमन है, बी भी कॉमन है, तो क्या बचा, इस वाले पद में सिर्फ बी बचा और इस वाले पद में थ्री ए बी जब कॉमन है तो क्या बचा, सिर्फ ए बचा। या इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में बी प्लस ए है तो हम इसको ए प्लस बी भी लिख सकते हैं। बी प्लस ए बराबर ए प्लस बी होता है, इसमें तो कोई फर्क नहीं है। तो अब आप देखिए ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर यहाँ हमने लिया और बाएँ पक्ष को हल किया तो क्या आ गया हमको मिला, A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी, तो दायां पक्ष मिला, तो हमने बायां पक्ष हल किया और दायां पक्ष यहाँ हमको प्राप्त हुआ। तो ये सत्यापित हो चुका है, एल एच एस बराबर आर एच एस। तो ये प्रूव्ड हो चुका है कि ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर होता है A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी। अब आइए इसका हम आंकिक सत्यापन आपको करके दिखाते हैं। तो आंकिक सत्यापन, आंकिक सत्यापन, तो आंकिक सत्यापन में हम मान लेते हैं ए बराबर दो और बी बराबर तीन। सर्वसमिका क्या है? ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब हम यहाँ ए और बी का मान रखेंगे और दोनों पक्ष यदि बराबर आ गए तो यह सत्यापित हो जाएगा कि इतना बराबर इतना होता है। तो ए और बी का मान हम यहाँ रखते हैं। ए बराबर दो प्लस बी बराबर तीन, इसका क्यूब दाएं पक्ष में दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब प्लस थ्री गुणे ए, ए बराबर है दो, बी बराबर है तीन, ब्रैकेट के अंदर दो प्लस बी बराबर तीन। अब बाएं पक्ष में हल करेंगे, दो और तीन पाँच होता है, पाँच का क्यूब करेंगे तो पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच बराबर हो जाएगा एक सौ पच्चीस। बराबर के इधर दो का क्यूब करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ प्लस तीन का क्यूब करेंगे तो तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस प्लस यहाँ गुणा करेंगे तीन दूना छः, छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह हो गया इतना गुणा करेंगे तो, और ब्रैकेट के अंदर जोड़ देंगे तो तीन दो पाँच, तो अट्ठारह गुणे पाँच इतना अट्ठारह आया था और इतना पाँच तो अट्ठारह गुणे पाँच अट्ठारह पंजे नब्बे। तो इधर एक सौ पच्चीस दाएं पक्ष में अब जोड़ रहे हैं, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और जीरो मिलकर के पाँच, हासिल आए एक, एक दो तीन, तीन और नौ बारह, तो एक सौ पच्चीस आया। दोनों पक्ष देखिए बायां पक्ष और दायां पक्ष बराबर आया, तो इस तरह से यहाँ सत्यापित हो चुका है कि इतना बराबर इतना होता है। एल एच एस बराबर R H S, left hand side यानी बायां पक्ष बराबर R H S right hand side यानी दायां पक्ष। तो यहाँ लिख दें प्रूव्ड। तो यह सत्यापित हो चुका है कि a प्लस बी का होल क्यूब बराबर होता है a cube plus b cube plus three A B bracket में ए प्लस बी। तो दोस्तों मुझे आशा है कि मेरा ये वीडियो आपकी समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। आप लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल GYAN KA SAGAR को सब्सक्राइब करिए। हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।